Hello students, welcome to C R International School online class. How are बच्चों? I hope everyone is fine at home. चलो बेटा, आज की वीडियो में हम अपना रीडर का, हिंदी रीडर अरहुल का चैप्टर नंबर फोर्टीन पार्ट चौदह स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है मिसाइल वुमेन टेसी थॉमस। देखो बेटा, ये एक जैसे हमने missile man doctor APJ Abdul Kalam के बारे में पढ़ा था, ये है मिसाइल वुमेन। इन्होंने भी मिसाइल के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान दिया है। ये लेडीज़ हैं, ठीक है। हमारे देश में अनेक ऐसी महिलाएं हुई जिन्होंने अलग अलग क्षेत्रों में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करके देश का मान बढ़ाया। ऐसी ही एक महिला है टेसी टेसी थॉमस, जिन्होंने विज्ञान के क्षेत्र में अपनी प्रतिभा दिखाकर मिसाइल का काम किया। उन्हें अग्निपुत्री की संज्ञा दी जाती है। देखो ध्यान से सुनना बेटा, भारत में ऐसी अनेक महिलाएं हैं जिन्होंने महिलाओं को समाज में ऊंची श्रेणी पर पहुंचाया है। इनमें से कुछ राजनीति से जुड़ी हैं, कुछ सिनेमा से, कुछ बिजनेस से और कुछ विज्ञान से। मतलब हर क्षेत्र में महिलाओं ने बहुत उच्च श्रेणी प्राप्त की है, चाहे सिनेमा हो, चाहे बिजनेस हो, चाहे विज्ञान क्षेत्र हो, चाहे जो भी कुछ हो। इसके अलावा कई ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ महिलाएं सशक्तिकरण की राह पर हैं। ऐसा ही एक क्षेत्र है देश की सुरक्षा। देश की मिसाइल सुरक्षा की श्रृंखला में अग्नि चार का सफल परीक्षण करने वाली टेसी थॉमस अग्निपुत्री के नाम से जानी जाती हैं। ठीक है, ये मिसाइल वुमेन ऐसी महिलाएं जिन्होंने मिसाइल प्रोग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, यानी कि इनको देश की मिसाइल सुरक्षा की श्रृंखला में अग्नि चार का सफल परीक्षण करने वाली टेसी थॉमस अग्निपुत्री के नाम से जाना जाता है। ये मिसाइल वुमेन ऐसी महिलाएं जिन्होंने मिसाइल प्रोग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। उनका जन्म उन्नीस सौ चौंसठ में केरल के एलप्पुझा में हुआ था। उन्नीस सौ चौंसठ में केरल के एलप्पुझा में हुआ था। उनके पिता एक व्यापारी थे और माँ घर संभालती थी। उनकी माँ ने उनका नाम मदर टेरेसा के नाम पर रखा था। उनका विवाह नेवी के सरोज कुमार से हुआ था। उनकी मदर माता ने उनका नाम किसके नाम पर रखा था? मदर टेरेसा के नाम पर। और उनका विवाह किससे हुआ? नेवी के सरोज कुमार से हुआ था। उन्होंने अपने बेटे का नाम तेजस, विमान के नाम पर तेजस रखा। एक विमान का नाम था तेजस, जो कि बहुत फेमस था, उसके नाम पर उन्होंने अपने बेटे का नाम तेजस रखा। उनके घर के पास ही रॉकेट लॉन्चर स्टेशन था। रॉकेट लॉन्चर स्टेशन था, जिसे देखकर उनके मन में रॉकेट के प्रति उत्सुकता जागी। यानी कि उनके घर के पास ही रॉकेट लॉन्च करने वाला जो स्टेशन है वो उनके घर के पास ही था और उनको देखकर उनके मन में रॉकेट के प्रति उत्सुकता जागी।
उन्होंने थ्रिसुर थ्रिसुर के सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज से बीटेक किया। फिर पुणे के इंस्टीट्यूट ऑफ आर्मामेंट टेक्नोलॉजी से एमटेक किया। उन्नीस में देश भर से 10 नौजवानों को अग्नि प्रोजेक्ट के नाम अग्नि प्रोजेक्ट से जोड़ने के लिए चुना गया। इन दस में टेसी थॉमस भी थी। भारत में किसी भी मिसाइल प्रोजेक्ट को निर्देशित करने वाली वह प्रथम महिला हैं। अधिकतर रणनीतिक हथियारों और न्यूक्लियर मिसाइल के क्षेत्र में पुरुषों का वर्चस्व रहा। अधिकतर, ज़्यादातर जो रणनीतिक हथियार या न्यूक्लियर मिसाइल बनाने का काम है वो पुरुष करते हैं, लेकिन पिछले 20 वर्षों से टेसी थॉमस इस क्षेत्र में मजबूती से जुड़ी हैं। रक्षा अनुसंधान व विकास संगठन की वैज्ञानिक टेसी थॉमस ने doctor A P J Abdul Kalam के निर्देशन में काम किया। किसके निर्देशन में काम किया? Doctor A P J Abdul Kalam के निर्देशन में काम किया। वह देश का मिसाइल प्रोजेक्ट संभाल रही हैं। टेसी उन भारतीय महिलाओं के लिए एक प्रेरणा स्रोत हैं जो अपने जीवन में कुछ करके आगे बढ़ना चाहती हैं और उनकी यह इच्छा है कि वे देश के मिसाइल प्रोजेक्ट में काम करें। 2011 में उन्होंने अग्नि चार का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। टेसी थॉमस अग्नि दो मिसाइल प्रोजेक्ट की हैंड रही। टेसी ने अग्नि पाँच मिसाइल प्रोजेक्ट की ज़िम्मेदारी भी संभाली है। आज वह जमाना नहीं कि लोग महिलाओं को घर की चार दीवारी में बंद रखें। महिलाएँ अपनी योग्यता और क्षमता के साथ हर क्षेत्र में आगे बढ़ रही हैं। टेसी थॉमस महिलाओं को नाजुक समझने वालों के समक्ष एक उदाहरण है। यदि महिलाएँ चाहें तो वे आगे भी खेल सकती हैं, सीमा पर लड़ भी सकती हैं, एवरेस्ट पर भी जा सकती है और क्या कहें, हर क्षेत्र में महिलाएँ आगे रहती हैं। वे तो राष्ट्रपति व प्रधानमंत्री भी बन चुकी है। यह हम सब के लिए गर्व की बात है। यानी कि इस चैप्टर में बताया गया कि महिलाएँ अब किसी भी क्षेत्र में पुरुषों से पीछे नहीं है। हर क्षेत्र में वो जो है पुरुषों के समान खड़ी है, उनके, उनसे आगे आ चुकी हैं। हर क्षेत्र में वो उनके बराबर खड़ी हैं। अधिकतर रणनीतिक हथियार या न्यूक्लियर मिसाइल में पुरुषों का वर्चस्व रहा, यानी कि पुरुष उस काम को करने में आगे रहते, लेकिन पिछले 20 सालों से टेसी थॉमस इस क्षेत्र में मजबूती से जुड़ी हैं। रक्षा अनुसंधान व विकास संगठन, जिसको शॉर्ट में कहेंगे डीआरडीओ, की वैज्ञानिक टेसी थॉमस ने डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के निर्देशन में काम किया, यानी कि उनकी देखरेख में उन्होंने, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने उनको निर्देश दिया, उनकी देखरेख में उन्होंने वह काम किया। वह देश का मिसाइल प्रोजेक्ट संभाल रही हैं।
टेसी उन भारतीय महिलाओं के लिए एक प्रेरणा स्रोत है जो अपने जीवन में कुछ करके आगे बढ़ना चाहती हैं। उनकी ये इच्छा है कि वे देश के मिसाइल प्रोजेक्ट में काम करें। 2011 में उन्होंने अग्नि चार का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। टेसी थॉमस अग्नि दो मिसाइल प्रोजेक्ट की हेड रही। टेसी ने अग्नि पाँच मिसाइल प्रोजेक्ट की ज़िम्मेदारी भी संभाली। अग्नि चार, अग्नि दो, अग्नि पाँच, सभी मिसाइल्स में उन्होंने काम किया। आज वह ज़माना नहीं है कि लोग महिलाओं को घर की चार दीवारी में बंद रखें। महिलाएँ अपनी योग्यता और क्षमता के साथ हर क्षेत्र में आगे बढ़ रही हैं, चाहे वो एजुकेशन में है, चाहे वो साइंटिस्ट बनना चाहती हैं, चाहे वो फोर्स में है, किसी भी क्षेत्र में ले लो, महिलाएँ सबसे आगे है। टेसी थॉमस महिलाओं को नाजुक समझने वालों के समक्ष एक उदाहरण है। यदि महिलाएँ चाहे तो वह आग से भी खेल सकती हैं, सीमा पर भी लड़ सकती हैं, एवरेस्ट पर भी जा सकती हैं। और क्या कहें महिलाओं के बारे में, वह हर क्षेत्र में अब पुरुषों से आगे हैं। वे तो राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री भी बन चुकी है। यह हम सब के लिए गर्व की बात है। ठीक है बेटा, तो ये चैप्टर मैंने आपको अच्छे से पढ़ा दिया है, दोबारा से रिपीट करके भी मैंने बता दिया है। ठीक है, इस चैप्टर को एक बार आप खुद से अपनी बुक ओपन करके अच्छे से इसको पढ़ना, अच्छे से समझना, ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए और हम जब अपने क्वेश्चन आंसर्स करें तो वो करने में हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए। क्योंकि जब भी कोई चैप्टर हम ध्यानपूर्वक रीड करते हैं, अच्छे से उसको पढ़ते हैं, तो हमारे हर क्वेश्चन के आंसर हमारे माइंड में सेट रहते हैं कि हमारा इस क्वेश्चन का आंसर ये है। लेकिन जब हम नहीं पढ़ते हैं तो हमें क्या है, सामने क्वेश्चन आंसर लिखे मिलेंगे, सिर्फ हम उस टाइम लिख लेंगे और उस टाइम रट लेंगे, लेकिन अगर दो दिन बाद आप सोचोगे तो फिर भूल जाओगे। याद कब रहेंगे? जब आप खुद से उनको अच्छे से रीड करोगे, समझोगे। ओके बेटा, तो ये चैप्टर ज़रूर रीड करना ताकि आपको सभी क्वेश्चन के आंसर अच्छे से क्लियर हो जाएं। तो आज की वीडियो हमारी यहीं पर समाप्त होती है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, have a nice day.